जी आ, कुछ हमें मतलब मेरी उम्र जो है छब्बीस साल है।
जी।
और करीब पंद्रह दस सालों से जब मैं मैट्रिक में था तभी से ये गिल्टी गांठ मतलब सिस्ट टाइप का पूरे बॉडी में दस पंद्रह हो चुका है।
हम्म हम्म हम्म।
तो होम्योपैथ के डॉक्टर से दिखलवाए हैं और दवा खा रहे हैं, लेकिन पता नहीं गल नहीं रहा है और धीरे धीरे बढ़ रहा है।
ऐसा है देखिए, ये जो आप बता रहे हैं शरीर में कई जगह पर गांठें, ये गांठें जनरली कई बार मांस की गांठें होती हैं। Ayurveda में हम इसको मांसस्थेला बोलते हैं। ये बेनाइन होती है, ये कोई कैंसर्स नहीं होती हैं, परंतु इसे देखने में भद्दा लगता है शरीर।
जी जी।
और इसमें हमने देखा है Ayurveda से थोड़ा सा लाभ होता है। कई बार कचनार गुग्गुल और वृद्धिवादी का बटी दो ही औषधियाँ हम इसमें निर्देशित करते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें पूरा लाभ मिलेगा। भैया तुम प्राणायाम रेगुलर करो, कम से कम दस मिनट कपालभाति और पंद्रह बीस मिनट आप अनुलोम विलोम प्रतिदिन करिए, पाँच मिनट आप भस्त्रिका कर लीजिएगा, इससे आपको पूरा लाभ हो जाएगा। इसको लेकर के आप बिल्कुल परेशान मत होइए। प्राणायाम रेगुलर करते रहेंगे तो सिर्फ गांठों के लिए नहीं, गांठों से अतिरिक्त भी पूरे शरीर के लिए वो लाभकारी है।
जी।
कई बार ऐसा होता है कि हमको किसी रोग का पता भी ना हो, तो मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि आप प्राणायाम करिए, उस प्राणायाम से उसमें भी लाभ होगा आपको, क्योंकि ये ज़रूरी है। इस तरह की जैसे गांठें वगैरह होती हैं, जो नॉर्मली जो गांठ होती हैं, तो उसमें आप प्राणायाम से और कुछ थोड़ी सी औषधि से उसको आप ठीक कर सकते हैं।